नमस्कार, आप सभी का स्वागत है bhagyam में। मैं हूं पंडित चंद्रशेखर शर्मा। दर्शकों, सबसे पहले हम समझते हैं आज के दिन के पंचांग को, जिससे हम आज के दिन के अच्छे बुरे समय को समझ सकें, जान सकें। आज दिनांक है 27 मार्च सन 2024, विक्रम संवत 2080 चल रहा है। चैत्र मास है, कृष्ण पक्ष है, बसंत ऋतु है, तिथि आज की द्वितीया है और आज का वार है बुधवार। आज के नक्षत्र की बात करें तो चित्रा नक्षत्र दोपहर बाद चार बज के सोलह मिनट तक है, आगे स्वाति नक्षत्र है। योग व्याघात है रात्रि दस बज के बावन मिनट तक, आगे हर्षण योग है। योग की दृष्टि से आज का दिन शुभ नहीं है, तो कोई अच्छा कार्य करने जा रहे थे, कोई रिश्ते की बात, कोई जॉब की कोशिश, तो आज के दिन को टाल दीजिएगा। करण गर है शाम पाँच बज के आठ मिनट तक, आगे वणिजकरण रहेगा। सूर्योदय का समय दर्शकों सुबह छह बज के बाईस मिनट का था और सूर्यास्त का समय शाम छह बज के इकतालीस मिनट का है। आज का राहु काल दोपहर बारह से एक बज के तीस मिनट के बीच रहेगा, इसे पूरी तरीके से टाल दीजिएगा। इसमें कोई शुभ कार्य नहीं करते हैं और लंबी यात्रा पे नहीं निकलना चाहिए। अभिजीत मुहूर्त आज बुधवार होने से मान्य नहीं है। दिन में दो बार दुष्ट मुहूर्त भी रहेंगे, ध्यान से समझिएगा, सूझबूझ से टाल दीजिएगा। यह है दोपहर बारह बज के सात मिनट पे और दोपहर बारह बज के छप्पन मिनट पे। आज का दिशाशूल दर्शकों उत्तर दिशा में है, तो पहली कोशिश तो यही कि उत्तर दिशा की यात्रा को आप टाल दें, लेकिन अगर जाना बहुत जरूरी अनिवार्य रूप से आप उत्तर दिशा की यात्रा करने वाले हैं तो फिर इसका परिहार करके निकलें। परिहार इस प्रकार होगा, उत्तर की ओर मुख कीजिए, थोड़ा सा धनिया या मूंग के दाने खाकर पहले पांच कदम पीछे चलिए और इस पूरी प्रक्रिया के दौरान अपने हृदय में अपने इष्ट का ध्यान करें और भगवान श्री राम का नाम लें और फिर इस दिशा की यात्रा करें। यात्रा बहुत सुंदर रहेगी, कार्य सिद्ध होगा, दिशाशूल नहीं लगेगा। आज का शुभ समय दर्शकों, यानी कंपैरेटिवली आज के दिन का अच्छा समय बाकी पूरे दिन से वो है सुबह आठ से लेकर सुबह नौ बज के पच्चीस मिनट तक, दिन में ग्यारह से बारह बजे तक और दोपहर बाद चार बजे से लेकर शाम छह बज के चालीस मिनट तक। आज की चंद्र राशि दर्शकों तुला है, यानी चंद्रमा शुक्र की राशि तुला से गोचर कर रहे हैं, जिससे आज का ये दिन सभी बारह राशियों के लिए कुछ इस प्रकार रहने वाला है। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि की। तो मेष राशि वाले जो अविवाहित है उनके रिश्ते की बातें आगे बढ़ेंगी। वृष राशि वालों का डूबा हुआ पैसा आ सकता है वापस। वहीं मिथुन राशि वाले जो छात्र छात्राएं हैं या कला से जुड़े हुए जो लोग हैं उनके लिए योग कारक देना है। कर्क राशि वाले रहेंगे आज चिंताग्रस्त, किसी की चुपती हुई बातें आपको परेशान कर सकती है, तो धैर्य बनाए रखिएगा। सिंह राशि वाले आज अपने मित्रों के साथ करेंगे फाइनेंशियल प्लानिंग। वहीं कन्या राशि वालों के पुराने निवेश दे सकते हैं, उन्हें बड़ा लाभ। और तुला राशि वाले आज सोच विचार में समय ज़्यादा खराब करेंगे, लेकिन जीवन साथी से चल रहे विवाद सुलझ जाएंगे। वहीं वृश्चिक राशि वाले आर्थिक नुकसान का सामना कर सकते हैं और हो सकते हैं आपको विवाद। धनु राशि वालों को लंबे समय तक होने वाला कोई आर्थिक लाभ संभव है। वहीं मकर राशि वाले जो लोग नौकरी की तलाश में थे उनको निश्चित लाभ होगा।
कुंभ राशि वाले धार्मिक स्थान की यात्रा करेंगे, देवी मंदिर के दर्शन से होगा कल्याण। और मीन राशि वालों को अपने स्वास्थ्य का रखना है विशेष ध्यान, विशेष करके जो डायबिटीज के, शुगर के रोगी हैं वो थोड़ी सी सावधानी रखें। अब करते हैं आज के दिन की ज्ञान चर्चा, जो आपकी हमारी अंत्यदृष्टि को, प्रज्ञा को जागृत करेगी। फिर आगे समझेंगे उन विशिष्ट उपायों को जो आपको समस्याओं से बाहर ले आती हैं और आपको जीवन में सफल बना देती है। अंत में करेंगे आज के दिन की ज्योतिष मंत्रणा और समाधान। दर्शकों, हर क्रिया की एक प्रक्रिया, एक पात्रता हुआ करती है, या कहें कि किसी कार्य विशेष को करने के लिए पहले कुछ छोटी मोटी तैयारी भी करनी पड़ती है। आजकल टीवी, मोबाइल देखकर अलग अलग प्रकार के योग, प्राणायाम, आसन इत्यादि को हठात करने का प्रयास लोग करने लगे हैं। बहुत ज़बरदस्ती, उनकी बॉडी उसके लायक नहीं है, फिर भी वो कोशिश करते हैं। इससे लाभ के स्थान पर हानि हो रही है। इस संबंध में शास्त्र कुछ इस प्रकार कहता है, ध्यान से समझिएगा कि युक्ताहार विहारस्य युक्त चेष्टस्य कर्मसु युक्त स्वप्नाव बोधस्य योगो भवति दुखः। यानी कि जो खाने, सोने, आमोद प्रमोद और काम करने की आदतों में नियमित रहता है, वही व्यक्ति योग करने का पात्र होता है और वही योगाभ्यास से प्राप्त ऊर्जा या शक्ति के द्वारा समस्त भौतिक क्लेशों को समाप्त कर आध्यात्मिक लाभ पा सकता है। युक्त का बहुत ही गहन अर्थ होता है यहाँ। युक्त यानी जितना होना चाहिए, ना कम ना ज़्यादा। तो ना बहुत ज़्यादा भोजन करने वाले को, ना बिल्कुल कम भोजन करने वाले को योग सत्ता है। ना भोग, निद्रा, कर्म इत्यादि में जो अपनी सीमा त्याग देते हैं उनको कभी योग सत्ता है। योग सधेगा उनको जो मध्यम मार्ग पर रहेंगे। तो पहले अपनी देह को, अपने मन को पूरी तरीके से तैयार करें, फिर आप योग प्राणायाम करें तो पूरा पूरा आपको लाभ होगा। ये थी आज की ज्ञान चर्चा। अब बात करते हैं उन विशिष्ट उपायों पर जो आपकी सभी प्रकार की समस्याओं के समाधान बहुत ही सरलता से करते हैं और जिन्हें करके असफलता को पीछे छोड़ते हुए सफलता की ओर आप दृढ़ता से, तेज गति से अग्रसर होते हैं। सबसे पहले बात करते हैं उनकी जिनका जन्मदिन है। तो जिन जिनका जन्मदिन है, आप सब लोग आज सुबह दही और बर्फी मिलाकर पक्षियों के निमित्त किसी पार्क की दीवार पर रख दें। साथ ही दोपहर एक बज के अट्ठारह मिनट से दो बज के पाँच मिनट के बीच पाइनएप्पल के जूस से भगवान शिव जी का अभिषेक करें और सत्ताईस माला लघु मृत्युंजय ओम होम जूम सह, ओम होम जूम सह का जप करें। इसी प्रकार रात्रि में निर्धन महिलाओं को आज आप वस्त्र दान करें। ये सारे कार्य आप करेंगे, आने वाला वर्ष बहुत ही सुख शांति से, सुकून से, ईश्वरीय अनुकंपा से बीतेगा, इसमें कोई संदेह नहीं। दर्शकों, आज उन लोगों के लिए बहुत अच्छा दिन है जो पैसे की तंगी से परेशान हैं। बहुत प्रयास करने के बाद भी यदि आप अपने आय के स्रोत नहीं बढ़ा पा रहे हैं तो आपको बहुत बड़ी आवश्यकता है कि आप माता लक्ष्मी को प्रसन्न करें। और इसके लिए आज आपको करना सिर्फ इतना सा है कि शाम को आठ बज के चालीस मिनट पर भगवती लक्ष्मी जी को बेसन की बनी मिठाई और विष्णु जी को मावे की मिठाई अर्पित करें और अठारह लड्डू अलग से अर्पित करें माता लक्ष्मी के अठारह पुत्रों के नाम पे। फिर माता लक्ष्मी के सहस्त्र नाम का पाठ करें। ये छोटा सा काम अगर आप करते हैं, आज के दिन से आपकी आर्थिक समस्याएं ठीक होने लगेगी और नियमित सोलह दिन अगर आपने ये प्रयोग कर लिया, ये उपाय कर लिया, तो आपकी आर्थिक स्थिति पूरी तरीके से बदल जाएगी, इसमें कोई संदेह नहीं।
ऐसे जिनको नई नौकरी की तलाश है या बेटर ऑप्शन देख रहे हैं, वो सभी आज सवेरे नौ सवा नौ बजे से लेकर और तकरीबन दस बज के तीस मिनट के बीच तीन लोगों को भोजन करा दीजिए। भोजन में दही रहे, खीर रहे और पूड़ी रहे, ये तीन चीज़ें अवश्य रहें। फिर दिन में बारह बज के पंद्रह मिनट से बारह बज के तीस मिनट के बीच लाल रंग की गौ माता को गुड़ और चावल खिला दीजिए, तो आपका कार्य सिद्ध हो जाएगा, नौकरी कहीं ना कहीं आपकी मिल जाएगी। इसी तरह से बहुत सी कन्याएं जिनके विवाह में विलंब हो रहा हो, वो आज दोपहर एक बज के चालीस मिनट से दो बज के बीस मिनट के बीच मिश्री मिला हुआ दही और केसर का इत्र लेकर शिव मंदिर पहुंचे, माता पार्वती के चरण मीठे दही से अच्छे से धोएं और उनसे प्रार्थना करें और फिर केसर का इत्र शिवलिंग को बिना छुए ऊपर से आप अर्पित कर दें। फिर वहीं मंदिर में बैठकर इस मंत्र की ग्यारह माला का जाप करें। मंत्र है ओम ह्रीम शिवाय नमः, ओम ह्रीम शिवाय नमः। निश्चित रूप से योग्य वर की आपकी प्राप्ति होने के जो अवसर है वो मिल जाएंगे आपको। बहुत अच्छा आपको जीवन साथी जीवन में मिल जाएगा। ऐसे ही दर्शकों, बहुत बार आपने देखा होगा भाग्य बंद सा लगने लगता है, जैसे मानो जीवन एकदम रुक सा गया हो, कुछ भी अच्छा होने की उम्मीद एकदम समाप्त होने लगती है, कार्य नहीं बार बन पा रहे होते हैं, जहां भी आप हाथ डालते हैं वहीं से असफलता मिलती है। ऐसे में आप आज एक छोटा सा उपाय करें जिससे आपको धीरे धीरे समस्या से निजात मिले। करना यह है कि रात्रि आठ बज के तीस मिनट के बाद में एक बंद डिब्बे का एक ताला खरीद लीजिए, यानी चेक नहीं करना है, डिब्बे के अंदर पड़ा पड़ा हो बिल्कुल वो ताला वो आप ले लीजिए। रात को ग्यारह बज के छत्तीस मिनट पर अपने तकिए के नीचे रखें, भगवान शिव जी का और शनिदेव का ध्यान करते हुए। अगले दिन यानी कल शनिवार को सुबह नहा धोकर उसे ठीक सात बजे शिव मंदिर में जाकर शिव जी के पास चुपचाप रख दें। तो दर्शकों, ये थे आज के विशिष्ट उपाय जो आपको समस्याओं से बाहर ला रहे हैं, मनोकामनाएं आपकी पूरी कर रहे हैं। अब बात करते हैं आपके सवालों की। आपके सवालों में आज हमारे पास जन्म पत्रिका आई है हमारी दर्शक गरिमा जी की। 22 जुलाई सन 2000 का इनका जन्म है, सुबह छह बज के बयालीस मिनट, जयपुर। प्रश्न है, अब्रोड चांसेस है क्या? देखिए देखिए गरिमा जी, आपका कर्क लग्न है, मीन राशि की जन्म पत्रिका है। जल तत्व स्थित चंद्रमा वैसे भी यात्राओं का शौकीन बना देता है, उस पर आपके कर्म भाव के अधिपति मंगल द्वादश जाकर बैठे हैं, तो ऐसे में विदेश जाकर पढ़ाई लिखाई काम धंधा करना तय है। इसके प्रबल योग अब भी चल रहे हैं, तो आप प्रयास बढ़ाइए। साथ ही इसके निमित्त विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ शुरू कर दीजिए संकल्प लेके, तो भगवान नारायण की कृपा से बहुत जल्दी आपकी मनोकामना पूरी हो जाएगी। आज की दूसरी पत्रिका ये हमारे दर्शक योगेंद्र जी की, 23 दिसंबर 1986 का जन्म है, दोपहर बारह बज के पचास मिनट, जालोर। प्रमोशन कब तक होगा, ये इनका प्रश्न है। देखिए योगेंद्र जी, आपका मीन लग्न है, सिंह राशि है। आपकी जन्म पत्रिका में कुछ बहुत ही अच्छे और कुछ खराब योग एक अच्छा संतुलित ग्रोथ दिखा रहे हैं, यानी बहुत अच्छा भी नहीं है, बहुत बुरा भी नहीं है। वर्तमान में आप राहु की दशा के मिड पीरियड में चल रहे हैं, जिसके चलते अभी दो ढाई वर्ष आपके प्रमोशन के योग नहीं बनते हैं। आप राहु शांति अवश्य करवाइए, एक मोती पहन लीजिए जिससे आपके करियर में कोई समस्या ना आए।
आज की तीसरी पत्रिका ये है हमारे दर्शक गिरीश जी की। 23 अगस्त उन्नीस सौ पचानवे का जन्म है, रात्रि दस बज के तिरपन मिनट, सीकर। राजनीतिक सफलता है क्या, योग बताइए। देखिए गिरीश जी, आपका तुला लग्न है, कर्क राशि की जन्म पत्रिका है। लग्न स्थित राहु आपको उच्च महत्वाकांक्षा दे रहा है, वहीं स्वराशि के चंद्रमा और सूर्य आपके राजयोग को बहुत ही प्रबल कर रहे हैं। आपकी जन्म पत्रिका में राजनीति में सफलता के स्पष्ट योग हैं। मार्च 2026 से वो योग कार्य भी करने लगेगा, तो निश्चित रूप से आप आगे बढ़िए, राजनीति में सफलता मिल जाएगी। तो दर्शकों, ये था aaj ka panchang, आज के विशिष्ट उपाय और ज्ञान चर्चा। मैं पंडित चंद्रशेखर शर्मा ये आशा करता हूँ कि आप बताए हुए उपायों को सही विधि, सटीक समय, अटूट श्रद्धा से करके पूरा पूरा लाभ उठाएंगे और जो ज्ञान चर्चा हमने की, जो सत्संग हमने किया, इसे अपने जीवन में उतारेंगे। धीरे धीरे आपका जीवन शिवमय, सत्यमय और आनंदमय होता जाएगा। मैं महादेव से प्रार्थना करता हूं कि जब आप हमारे बताए हुए उपाय करें तो आपके कष्टों का निवारण अवश्य हो और मनोकामना पूर्ति निश्चित रूप से हो। कार्यक्रम में बने रहने के लिए बहुत बहुत साधुवाद। भगवती आप सबका कल्याण करे। जय आदिशक्ति।